लखनऊ में यादव महाकुंभ का आयोजन किया गया है। यही है कि उत्तर प्रदेश में यादव वोट बैंक को लुभाया जाए।
रावत है भैया।
रावत है?
हाँ।
ये तो यादव महाकुंभ है, यहाँ रावत क्या बोल के लाया गया आपको?
भैया पता नहीं, हम तो सुने बस चले आए।
क्या नाम है आपका?
पूनम मौर्य सर।
हाँ?
पूनम मौर्य।
अरे मौर्य जी, ये तो यादव महाकुंभ है, यहाँ आप क्या करने आई है?
दोस्तों, वैसे तो कहलाने को भारतीय जनता पार्टी विश्व की सबसे बड़ी पार्टी कहलाती है और दावे तो ऐसे ऐसे किए जा रहे हैं चुनाव से पहले, मतलब भारतीय जनता पार्टी की ही जीत पक्की है, सुनिश्चित हो गई है। ऐसे वादे, ऐसे दावे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी लगातार कर रहे हैं। गृह मंत्री भी यही बात कर रहे हैं कि इस बार जो है सारे आंकड़े पार कर दिए जाएंगे। इस बार सिर्फ और सिर्फ भारतीय जनता पार्टी का परचम लहराएगा, भारतीय जनता पार्टी ही जीतेगी, क्योंकि जनता उन पर विश्वास, उन पर भरोसा जता रही है। क्या वाकई जनता भरोसा जता रही है? क्या वाकई जनता विश्वास कर रही है? क्योंकि इन दिनों तमाम दल जो है जबरदस्त तरीके से रैली कर रहे हैं। आपको याद होगा अभी बीते दिन पटना के अंदर महारैली हुई थी और इस रैली में भीड़ हमने आपको दिखाई थी कि किस कदर भीड़ दिखाई दे रही थी, लोग कहां से कहां तक भरे हुए थे। पटना का गांधी मैदान पूरी तरीके से भर गया था, रोड तक लोग नजर आ रहे थे, इतना खचाखच भीड़ जो है इस रैली में दिखाई दे रही थी, क्योंकि ये रैली विपक्षी दलों के नेताओं के जरिए किया जा रहा था। राहुल गांधी, तेजस्वी यादव, लालू यादव जैसे नेता इस महारैली में शामिल थे। लेकिन आपको एक और रैली की खबर, एक और रैली की तस्वीर यूपी के पत्रकार के जरिए जो उजागर की गई है, शायद हो सकता है कि पत्रकार को जेल भी डाल दिया जाए, क्योंकि आजकल पत्रकार सच की आवाज बुलंद करते हैं, इंसाफ की मांग करते हैं, तो उनको रातों रात जेल में डलवा दिया जाता है। एग्जाम्पल के तौर पर उत्तराखंड में अंकिता भंडारी को न्याय दिलाने के लिए एक पत्रकार को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। सोशल मीडिया पर उसको लेकर लिखा बोला जा रहा है, लेकिन उत्तर प्रदेश में तो और भी ज्यादा। आपको याद होगा खिचड़ी को लेकर मिड डे मील की खबर चलाने वाले पत्रकार के साथ क्या हुआ था, उन्हें जेल में डाल दिया गया था। यानी कि सच आप दिखाएंगे तो आपको जेल में डालना है, डाल दिया जाएगा। लाखों करोड़ों रुपए खर्च किए जा रहे हैं एडवर्टाइजमेंट पर, लेकिन क्या वाकई लोगों के दिल में वो तमाम चीजें घर कर पा रही है? दोस्तों, इस वक्त मैं आपको दिखाऊं, उत्तर प्रदेश के एक पत्रकार हैं अनिल, वो भाजपा की रैली को कवर कर रहे थे, जिसमें भीड़ इकट्ठा करने के लिए लोगों को बुलाया गया, बाहर से बुलाया गया ताकि भीड़ खचाखच दिखाई दे, भीड़ जो है नजर आ सके। लेकिन इस वीडियो में आप साफ तौर पर देख सकते हैं कि महाकुंभ यादवों के लिए सम्मेलन उत्तर प्रदेश के अंदर रखा गया था। इससे पहले भी हमने आपको दिखाया था कि कैसे जो है मोहन यादव के जरिए उत्तर प्रदेश के यादवों को लुभाने की कोशिश की जा रही है, लेकिन अफसोस की बात कहा जा रहा है कि हमें तो बहुत दूर दूर से बुलाया गया है।
ये बातें खुद पत्रकार के सामने किया जा रहा है, कैमरे पर कबूल की जा रही है जो भीड़ आई है, उन्हें नहीं पता है, लेकिन भीड़ जो है लोगों को पैसे दे देकर बुलाने की बात की जा रही है। पुनीत कुमार सिंह इस वीडियो को शेयर करते हुए लिखते हैं कि भाजपा यादव महासभा करवा रही है, लेकिन ढूंढने पर एक भी यादव इसमें मिल नहीं रहा है। दूसरे जाति के लोगों को भीड़ जुटाकर लोगों को मूर्ख बनाया जा रहा है, यानी कि यादव जो है यहाँ पर नजर ही नहीं आ रहे, दूसरे जाति के लोग दिखाई दे रहे हैं। और भीड़ जो होनी चाहिए, एक्चुअल भीड़ ठसाठस, वो नजर नहीं आ रही है। आ, परमिंदर अंबर नाम के एक यूजर है, वो भी इस वीडियो को शेयर कर रहे हैं और लिख रहे हैं कि जिन जातियों का इतिहास नफरत के खिलाफ लड़ने का रहा है, उनको उत्तर प्रदेश में संगी नहीं बना पाओगे। ये विचारधारा की लड़ाई है, यादव समाज अपनी विचारधारा के साथ खड़ा हुआ है, उसको मोहन यादव जैसे लोग नहीं बहका सकते। इस पांच मिनट के वीडियो में आयोजककर्ता के अलावा एक भी यादव यहाँ पर दिखाई नहीं दे रहा है। पत्रकार अनिल जी के साहस को सलाम कीजिए। यानी कि पत्रकार अनिल जो है वो लगातार उत्तर प्रदेश की सच्चाई को रूबरू कर रहे हैं, उजागर कर रहे हैं, जिसमें ये खबर निकलकर सामने आई है कि कैसे महाकुंभ जो बुलाया गया था और उसकी सच्चाई क्या है। क्योंकि यहाँ पर आज कल जो है जिस तरीके से लोगों को भ्रमित करने का जो कोशिश मेन स्ट्रीम मीडिया के जरिए किया जाता है, वो आप सबके सामने है कि कैसे भ्रमित किया जाता है, लोगों को जो है छल छलावा में रखा जाता है कि इतनी भीड़, इतनी लोकप्रियता, क्या ऐसी लोकप्रियता है, ऐसी भीड़। आप दोनों रैली को कंपेयर कर लीजिए, पटना वाले और मोहन यादव के रैली को। भारतीय जनता पार्टी के सीएम है भाई, मध्य प्रदेश के सीएम है, इतने बड़े सीएम के होने के बावजूद भी भीड़ नजर नहीं आ रही है और खासकर यादव समुदाय जो है यहाँ पर दिख ही नहीं रहे हैं। इसको लेकर तमाम तरीके से भाजपा की किरकिरी हो रही है कि पैसे देकर बुलाने वाले भीड़ के बावजूद भी यादव नजर नहीं आ रहे, भीड़ जुटाने के लिए इतनी जद्दोजहद की जा रही है लेकिन जनता दिख ही नहीं रही है। दोस्तों, इस पूरे रिपोर्ट को लेकर आप क्या सोचते हैं, आपकी क्या प्रतिक्रिया हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।